Hello and welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Canon R F fifty M M F one point eight S T M lens के बारे में, जो कि कैनन की जो एस टी एम सीरीज़ की जो लेंसेज है उनको बिलोंग करता है और ये आर एफ माउंट का लेंस है। और इसका जो प्राइस है करंटली वो एटीन थाउजेंड टू नाइनटीन थाउजेंड के आसपास मार्केट में सेल हो रहा है। और इस लेंस की अगर मैं Build quality की बात करूँ तो इसकी Build quality काफ़ी अच्छी है, क्योंकि ये एस टी एम सीरीज़ से बिलोंग करता है। इस लेंस का ओवरऑल जो बॉडी है वो प्लास्टिक मेड है, बट स्टिल इसका जो बिल्ड है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अब इस लेंस के ऊपर दिए गए स्विचेस एंड डायल्स की अगर मैं बात करूँ तो इसके ऊपर एक ही स्विच दिया हुआ है जो कि फोकस टू कंट्रोल स्विच है। मतलब कि अगर आप मैनुअल फोकस करना चाहते हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको आपके जो कैमरा बॉडी है उसमें जा कर के ऑटो फोकस से मैनुअल फोकस पर स्विच करना पड़ेगा। फिर ये जो रिंग है वो आपको मैनुअल फोकस करने में हेल्प करेगी और इसके ऊपर directly A F to M F switch नहीं दिया हुआ है। और अगर आप इस स्विच को कंट्रोल की तरफ स्विच करते हो तो जो ये रिंग है वो बेसिकली आपका आई एस ओ है या फिर आपका जो अपर्चर है वो सारी चीज़ें चेंज करने में हेल्प करेगा, जो कि कस्टमाइजेबल है। अब इस लेंस के ऊपर आपको किसी भी तरीके का वेदर सीलिंग नहीं मिलता, जो कि मेरे हिसाब से ओके चीज़ है। एटीन थाउजेंड नाइनटीन थाउजेंड के लेंस से आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। इस लेंस में जो मोटर दी हुई है वो एस टी एम मोटर है और ये जो लेंस है अगर आप फोकसिंग करते हो तो लेंस का जो एक्सटीरियर पार्ट है वो थोड़ा सा एक्सटेंड होता है। और अगर इस लेंस के वेट की मैं बात करूँ तो 160 ग्राम्स का इसका वेट है, जो कि मेरे हिसाब से एक अच्छी चीज़ है, बिकॉज कैनन का जो R F sixteen M M जो लेंस आता है और वो जो लेंस है वो 165 ग्राम्स का है। तो अगर आप गिम्बल पे इन दोनों लेंसेज को साइमल्टेनियसली यूज़ करते हो तो बहुत ही ईजीली बगैर बैलेंस चेंज किए और बगैर गिम्बल में एडजस्टमेंट किए हुए आप डायरेक्टली लेंसेज स्विच कर सकते हो, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही कन्वीनियंट चीज़ है। इसके अगर फिल्टर डायमीटर की बात करूँ तो 43 एम एम का इसमें आपको फिल्टर डायमीटर मिल जाता है। और इसमें जो अपर्चर रेंज दी हुई है अगर उसकी बात करूँ तो इसमें अपर्चर रेंज आपको एफ वन पॉइंट एट से लेके एफ ट्वेंटी टू तक की मिल जाती है। और इसमें सेवन डायफ्राम ब्लेड्स दिए हुए हैं, जो कि एवरेज लेंसेज की कंपैरिजन में कम है, लेकिन उसका जो इम्पैक्ट है वो आपके जो बोके का रिप्रोडक्शन है उस पर किस तरीके का आता है वो हम जो टेस्टिंग का पार्ट है उसमें देखेंगे। और इस लेंस का जो Minimum focusing distance है वो 30 सेंटीमीटर्स का है, जो कि आर्ग्यूबली मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा है। काफ़ी हद तक आप जो सब्जेक्ट है उसके काफ़ी क्लोज जा कर के पिक्चर्स क्लिक कर सकते हो और उसके जो रिजल्ट्स है वो भी अगेन टेस्टिंग का जो पार्ट है उसमें मैं आपको बता दूंगा।
सबसे पहले अगर मैं Autofocus performance की बात करूँ, Autofocus performance में इस लेंस का जो रिज़ल्ट है वो मुझे इतना ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं लगा। स्टिल इसका जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी हद तक एक्सेप्टेबल है, लेकिन क्योंकि ये एक एस टी एम लेंस है और जनरली कैनन के जो एस टी एम सीरीज़ के लेंसेज आते हैं उनका जो Autofocus performance होता है वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता। अब अगर मैं Sharpness की बात करूं तो एफ वन पॉइंट एट के ऊपर सबसे पहले अगर आप देखोगे इसका जो सेंटर है वो इतना ज़्यादा शार्प नहीं मालूम पड़ रहा है मुझे, बट स्टिल जो Sharpness है वो काफ़ी हद तक एक्सेप्टेबल है। अगर मैं कॉर्नर्स की बात करूँ तो इसमें जो कॉर्नर्स है वो काफ़ी हेजी मालूम पड़ती है।
सेम रिज़ल्ट अगर मैं एफ़ टू पॉइंट एट पर देखूँ तो एफ़ टू पॉइंट एट पर जो सेंटर है वो काफ़ी हद तक शार्प है और जो कॉर्नर्स है वो भी कुछ हद तक रिकवर हुए हैं, लेकिन स्टिल जो कॉर्नर्स की Sharpness है वो काफ़ी हद तक हेजी मालूम पड़ रही है। अगर एफ़ फोर की बात करूँ तो एफ़ फोर पर जो सेंटर है वो अगेन शार्प है, काफ़ी हद तक जो सेंटर की Sharpness है वो अच्छी है और जो कॉर्नर्स है वो काफ़ी हद तक रिकवर हो गए, लेकिन स्टिल जो कॉर्नर की Sharpness है वो इतनी ज़्यादा टेक शार्प मालूम नहीं पड़ रही है। अब अगर मैं एफ़ सिक्स पॉइंट थ्री की बात करूँ तो एफ़ सिक्स पॉइंट थ्री के ऊपर जो सेंटर है वो काफ़ी हद तक शार्प है और जो कॉर्नर है वो भी काफ़ी हद तक शार्प मालूम पड़ रहा है। तो Sharpness वाइज आई से कि इसमें जो Sharpness है वो मेरे हिसाब से F two point zero, F two point two के बाद जो सेंटर की Sharpness है वो काफ़ी अच्छी है। और कॉर्नर्स की Sharpness की अगर मैं बात करूँ तो F three point five to F four के बाद जो कॉर्नर्स की Sharpness है वो काफ़ी अच्छी मालूम पड़ती है। और अगर मैं बोके रिप्रोडक्शन की बात करूँ तो एफ़ वन पॉइंट एट के ऊपर आपको जो बोके है वो इस तरीके से इसमें प्रोड्यूस हुए मिलते हैं। तो सेंटर में आप देख सकते हो कि इसमें सेंटर में एफ़ वन पॉइंट एट पर जो बोके है वो काफ़ी अच्छे प्रोड्यूस हो रहे हैं और जो कॉर्नर्स है और इवन मिडल टू कॉर्नर का जो बीच का भी पार्ट है वहाँ पर भी जो बोके है उनका रिप्रोडक्शन इतना अच्छा नहीं है, जो इनमें कैट आई का लुक है वो डेवलप हो रहा है। और अगर इस सेम चीज़ का एफ़ टू पॉइंट एट के ऊपर रिजल्ट देखें तो सेंटर में जो बोके है वो काफ़ी अच्छा है और जो कॉर्नर्स है उनमें भी जो बोके की राउंडनेस है वो काफ़ी अच्छी मालूम पड़ती है। अब अगर मैं Vignetting एंड Distortion की बात करूं तो इसमें एफ़ वन पॉइंट एट से लेकर के एफ़ थ्री पॉइंट फाइव तक आपको Vignetting देखने को मिलती है और एफ़ थ्री पॉइंट फाइव से एफ़ फोर के ऊपर आप जैसे जाते हो वैसे Vignetting बिल्कुल क्लियर आउट हो जाती है और एफ़ फोर के बाद के सारे रिजल्ट में आपको Vignetting देखने को नहीं मिलती। और Distortion की जहाँ तक बात है तो इसमें Distortion किसी भी तरीके का मुझे देखने को नहीं मिला है। आप देख सकते हो ना ही इसमें पिन कुशन Distortion है, ना ही इसमें बैरल Distortion है, दोनों तरीके के Distortion आपको इसमें देखने को नहीं मिलेंगे। तो Distortion के हिसाब से इस लेंस का परफॉर्मेंस अच्छा है और Vignetting जो है वो एफ़ थ्री पॉइंट फाइव के बाद क्लियर आउट हो जाती है। अब अगर मैं बात करूँ Chromatic abbreviation की, लेंस में जो एबनॉर्मेलिटीज़ देखने को मिलती है उसकी, तो अगर इन फोकस एरियाज़ में जो Chromatic abbreviation है अगर मैं उसकी बात करूँ तो आप देख सकते हो पे यहाँ पर आपको हल्का सा ऑरेंज टिंट देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको ग्रीन एंड मेजेंटा कलर्स भी देखने को मिलेगा। तो जो Chromatic abbreviation है वो इन फोकस एरियाज़ में भी कुछ हद तक देखने को मिलता है। और सेम चीज़ अगर आप आउट फोकस एरियाज़ में देखोगे तो हल्का सा आपको यहाँ पर टील कलर का एक शेड दिखाई देगा। उसके अलावा ओवरऑल आपको जो आउट फोकस एरियाज़ है उसमें आपको क्लीन रिजल्ट मिलता है। अब अगर मैं बात करूँ एक्सट्रीम सिनारियो की तो एक्सट्रीम सिनारियो में आपको कुछ इस तरीके का रिजल्ट मिलेगा जहाँ पर बहुत ज़्यादा हाईलाइट और बहुत ज़्यादा शेडोज़ अगर है तो एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में आपको जो रिजल्ट है Chromatic abbreviation में वो इस तरीके का मिलता है। आपको यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रीन कलर का आपको लाइंस देखने को मिलती है, प्लस आपको यहाँ पर मेजेंटा कलर दिखता है। और यहाँ पर इवन आउट फोकस एरियाज़ में भी आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको मेजेंटा जो है आपको फ्रिंजिंग दिखाई दे रही होगी।
तो एक्सट्रीम एनवायरनमेंट के अलावा अगर आप इसे जनरल यूज़ में यूज़ करोगे तो मेरे हिसाब से इतना ज़्यादा Chromatic abbreviation आपको इश्यू क्रिएट नहीं करेगा। अब अगर मैं बात करूँ Minimum focusing distance में जो रिज़ल्ट आप अचीव कर सकते हो उसकी, तो ये एक सैंपल है। इतना क्लोजेस्ट आप जा सकते हो इस लेंस को लेकर के और इतना मैक्सिमम आप क्लोज जाके पिक्चर क्लिक कर सकते हो। और अब अगर मैं बात करूँ Flaring की, तो Flaring में इसका जो परफॉर्मेंस है वो इतना अच्छा नहीं है। जो फ्लेयर है वो काफ़ी ज़्यादा विजिबल है और घोस्टिंग दिखाई देता है। और क्योंकि इसके साथ में हुड नहीं आता तो डेफिनेटली जो फ्लेयर है वो आपको काफ़ी इशू क्रिएट कर सकती है। अब अगर मैं बात करूँ इस लेंस के Focus breathing performance की, तो Focus breathing में इस लेंस का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है। इनफैक्ट आपको ऐसा फील होगा कि जो लेंस है उसे आप zoom in and zoom out कर रहे हो। डेफिनेटली Focus breathing के मामले में मैं ये कहूँगा कि Focus breathing में इसका परफॉर्मेंस बहुत ख़राब है। अगर इसके प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस को, इसके टेस्टिंग को मैं समराइज़ करूँ तो मैं ये कहूँगा कि Autofocus, Focus breathing और Flaring के मामले में इस लेंस का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी वीक है। अदरवाइज़ Sharpness में कुछ हद तक एक्सेप्टेबल रिजल्ट ये आपको प्रोवाइड करेगा, लेकिन F one point eight, F two, F two point two के ऊपर जो इवन सेंटर है उसमें भी आपको थोड़ी सी सॉफ्टनेस देखने को मिलेगी। अदरवाइज़ Sharpness के मामले में ये लेंस काफ़ी हद तक अच्छा है। Bokeh, vignetting vignetting and distortion है, Chromatic abbreviation है, ये सारे जो चीज़ें हैं इनमें इस लेंस का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था। तो मेरे हिसाब से ओवरऑल ये लेंस इसका जो प्राइस पॉइंट है उसके हिसाब से परफॉर्म करता है।
फिर आप जस्ट फोटोग्राफी में एंटर कर रहे हो और आप एक लेंस परचेज़ करना चाहते हो जो कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली ना हो और आपके बजट को सूट करे, तो डेफिनेटली ये लेंस आप परचेज़ कर सकते हो। इस लेंस को लेकर के बेसिकली मेरा सिर्फ एक ही कंप्लेन है, वो यही है कि जो एस टी एम सीरीज़ के लेंसेज है उसके साथ कैनन जो है वो लेंस हुड नहीं प्रोवाइड करता, जो कि मेरे हिसाब से एक अच्छी चीज़ नहीं है। अगर आप 18,000 19,000 का लेंस ले रहे हो तो डेफिनेटली आपको इसके साथ में एक लेंस हुड मिलना चाहिए। और अगर आप ये लेंस परचेज़ करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली इस वीडियो के जो स्पॉन्सर है ज़िल फोटो गुड्स, उनको कांटेक्ट कर सकते हो। उनकी जो डिटेल्स है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वो कैनन के ऑथोराइज सेलर है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है या फिर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए thank you so much, have a good day.